Department of Telecommunication में निकली वेकेंसी 64 वर्ष के लोग भी कर सकते हैं अपलाई सरकारी नौकरी करने के एकछा अज लाखों लोग रखते हैं अगर आपको भी Government Job करने का मन है तो हम यहां आपको दूर संचार विभाग में निकली नियुक्ती के बारे में विस्तार से बता रहे हैं दूर संचार विभाग सहायक निदेशक, AD और जूनियर टेलिकॉम अधिकारी JTO में सलाकार के पद के लिए योग उमिदवारों से आवेदन माग रहा है आवेदकों के पास दियेगे वेकेंसी में experience भी होना जरूरी है आपको बता दे कि दूर संचार विभाग भरती 2024 के लिए IUC मा 64 वर्ष से अधिक नहीं होगी आवेदकों की नियुक्ती 6 महिने के लिए contract basis पर की जाएगी जो भी उमिदवार इन पदों के लिए आवेदन कर रहे हैं उनके पास अधिकारिक notification में दिये गए संबंदित योगिता होनी जाईए अगर notification में दिये गए संबंदित योगिता नहीं है तो आवेदन पॉर्म नहीं भर सकते जो भी उमिद्वार इन पदों के लिए आविदन कर रहे हैं वे तीन जून तक या उससे पहले अपलाई कर सकते हैं दूर संचार पिभाग के इस भरती के माध्यम से कंसल्टेंट के पदों पर बहाली की जारी है